कि शीव में मानवता के कल्यान का संकल्पो समाहित है और शक्ति से हमें उन संकल्पों को पूरा करने का सामर्थ मिलता है चंद्रमा का शिव शक्ति फईंट हिमालय से कन्या कुमारी से जुड़े होने का बोद कराता है हमारे रुष्यों ने कहा है येन कर्मान्य पसो मनिश्णों यग्ये कुणवंती विद्देशु धी रहा यद्पुर्व यक्षमंतह प्रजानाम तन्मे मनह सिव संकल्पमास्तु अर्थात जिस मन से हम कर्तव्य कर्म करते हैं विचार और विज्ञान को गती देते हैं और जो सब के भीतर मौजूद है वो मन, शुप और कल्यानकारी संकल्पों से जुड़े मन के इन सुप संकल्पों को पुरा करने के लिए शक्ति का अचिरवाद रनिवारी है और ये शक्ति हमारी नारी शक्ति है हमारी माताएं बेहने है हमारी यहां कहा गया है सुरुष्टी स्थिती विनाशाना शक्ति भूते सनातनी अर्थात निर्मान से प्रले तक पूरी सुरुष्टी का आधार नारी शक्ति ही है आप समने देखा है चंद्रयान थ्री में देश ने हमारी महिला वैज्ञानिकों ने देश की नारी शक्ति ने कितनी बड़ी भूमी का निभाई है चंद्रमा का शिव शक्ति पॉइंट सद्यों तक भारत के इस वैज्ञानिक और दाथनिक चिंतन का साक्षी वनेगा ये शिव शक्ति पॉइंट आने वाली पीडियों को प्रेणा देगा कि हमें विज्ञान का उप्योग मानव ताके कल्यान के लिए ही करना है मानवता का कल्यान यही हमारा सुप्रीम कमिट्मेंट है साथियों एक और नाम करन काफी समय से लंबीत है चार साल पहले जब चंद्रियान टू चंद्रमा के पास तक पहुँचा था जहां उसके पदचिन पड़े थे तब ये प्रस्ताव था कि उस थान का नाम ताइक किया जाए लेकिन उन परिस्तियों में निरने लेने के स्थान पर हमने प्रान लिया कि जब चंद्रियान टू सफलता पुर्वक चांद पर पहुचेगा तब हम दोनों पॉइंट का नाम एक साथ रखेंगे और आज मुझे लगता है कि जब हर गर तिरंगा है जब हर मन तिरंगा है और चांद पर भी तिरंगा है तो तिरंगा के सिवाए चंद्रियान टू से जुड़े उस्थान को और क्या नाम दिया जा सकता है इसलिए चंद्रमा के जिस्थान पर चंद्रियान टू ने अपने पदचिन छोड़े है वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा प्लाएगा प्लाएगा